हे दोस्तों, प्रिपेयर फॉर exam में आपका स्वागत है। आगे मैं विज्ञापन डिज़ाइन में बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा टॉपिक पढ़ाती हूँ, विज्ञापन में अपील, यानी Advertisement अपील। Advertisement अपील क्या है कि जब विज्ञापनों की जो ये Advertisement अपील है, इसमें जिस चीज़ का हम विज्ञापन देते हैं, यानी जो विज्ञापित वस्तु होती है, उस वस्तु से होने वाले लाभ या हानि या उपभोक्ताओं की ज़रूरतें, चाहतें, उनके बीच संबंध स्थापित किया जाता है। ये जो अपील होती है, ये बहुत फ़ायदे का आश्वासन होती है, क्योंकि उस विज्ञापित वस्तु से उपभोक्ता को मिलता है। विज्ञापन के क्षेत्र में ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ मानी जाती है कि उपभोक्ता वस्तु नहीं खरीदता, बल्कि एक आश्वासन खरीदता है, एक उस विज्ञापित वस्तु से लाभ खरीदता है। ये जो अपीलें होती हैं, ये दो प्रकार की होती हैं। सबसे पहली होती है एक भावात्मक अपील और एक होती है तर्कयुक्त अपील। भावात्मक अपील क्या होती है कि सुरक्षा है, सामाजिक भावना है, सामाजिक पहचान है, खेलकूद है, साहसिक कार्य है, दया है, भूख है, मनोरंजन है, उत्सुकता है, ये सब जो अपील होती हैं, ये आती हैं, ये आती हैं भावात्मक वक्त, अपील के अंतर्गत। दूसरा आता है तर्कयुक्त अपील। तर्कयुक्त अपील का प्रयोग उपभोक्ताओं की व्यवहारिक जरूरतों के लिए किया जाता है, उनकी संतुष्टि के लिए किया जाता है। ये जो अपील वर्ड है ना, ये इंग्लिश का वर्ड है, अंग्रेजी का वर्ड है अपील वर्ड। हमने कभी कई जगह सुना है, मैं अपील डाल दूंगा, वकील वगैरह से के मुंह से भी सुना है अपील के बारे में। तो यह अपील जो वर्ड है, ये एक इंग्लिश वर्ड है अपील। इसका अलग-अलग जगह अलग-अलग तरीके से प्रयोग किया जाता है। विज्ञापन में, विज्ञापन में अपील का सेंस कुछ और होता है, केस में अपील का वर्ड कुछ और होता है। तो मैं उस अपील के बारे में ही बात करती कर रही थी। अपील उपभोक्ताओं की मानसिक मानसिक संतुष्टि के लिए किया जाता है। भावात्मक अपीलों का प्रयोग तो उपभोक्ताओं की मानसिक संतुष्टि के लिए किया जाता है, लेकिन ये जो तर्कयुक्त अपील है, इस तर्कयुक्त अपील का प्रयोग उपभोक्ताओं की व्यवहारिक जरूरतों और संतुष्टि के लिए किया जाता है। जैसे कि मैं, मुझे कुछ अभी अपील थोड़ा माइंड में आ रही है, जैसे कि उपयोगिता की अपील है। जैसे मैंने अभी आपको एक बताया था, निरमा की, निरमा का वॉशिंग पाउडर का ऐड था, वो धुलाई के वॉशिंग पाउडर का जो ऐड था कि दूध सी सफ़ेदी निरमा से आए, रंगीन कपड़ा भी खिल खिल जाए। दैट मीन्स वो उपयोगिता की अपील थी। ये आश्वासन दिया गया था कि इस वॉशिंग पाउडर से तुम्हारे क्लोथ्स बहुत इजीली वॉश हो जाएँगे और बहुत क्लीन वॉश हो जाएँगे। तो ये थी उपयोगिता की अपील। इसी तरह एक सुरक्षात्मक अपील दी जाती है, जैसे कि बीमा कंपनियाँ हैं, वित्तीय कंपनी, शेयर मार्केट वाली वित्तीय कंपनी है, शेयर मार्केट वाली बीमा कंपनी है। ये जो विज्ञापन है, ये हमें एक सुरक्षात्मक अपील देती हैं, जिसकी आयुर्वेदिक औषधि वगैरह हैं, ये दवाइयों के पेस्ट, जैसे कि एक एक, एक ऐड आता था पेप्सोडेंट का कि नया पेप्सोडेंट्स नयो नया पेप्सोडेंट जर्मी चेक, इससे बेहतर सुरक्षा और कहाँ। इस तरह का जो पेप्सोडेंट का जो ऐड आता था, ये हमें सुरक्षा सुरक्षा की दृष्टि से था कि हमारे टीथ इससे सुरक्षित रहेंगे। कॉलगेट का ऐड है, अब तक लेडीज़ भी, मैंने तो आज भी आजकल भी देखती हूँ बहुत ज़्यादा कि लेडीज़ से फेस टू फेस पूछा जाता है कि इससे बेहतर प्रोडक्ट कहाँ, इससे बेहतर, मतलब बहुत ज़्यादा ब्रॉड हो गया है अब। तो ये होता है सुरक्षा की दृष्टि से लोगों में विश्वास जगाना। एक आता है स्वास्थ्य अपील। स्वास्थ्य अपील जैसे कि स्वास्थ्य अपील से रिलेटेड था कि एक विज्ञापन, जैसे तेल का आया विज्ञापन, हम एक डर्मिकूल का विज्ञापन था या एक तेल का था, जैसे सिर दर्द टेंशन, एक अमिताभ बच्चन ने भी उसका प्रचार किया था, ठंडा ठंडा कूल कूल, वो वाला जो याद नहीं आ रहा है मुझे, लेकिन वो था, तेल था और डर्मिकूल पाउडर के बारे में भी था जिसे शाहरुख खान ने भी ऐड किया है। तो इस तरह की ये भी आ जाता है कि इसका ऐड किसने किया है, अमिताभ बच्चन ने उस तेल का ऐड किया था, ठंडा ठंडा कूल कूल से दर्द की टेंशन से दूर रहेंगे। दूसरा आता है गौरव की अपील, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा गौरव फील होता है, जैसे कि सीमेंट का ऐड आता है, बुलंद भारत की बुलंद तस्वीर, इस तरह के से जो ऐड होते हैं ये हमें गौरव गौरव का सम्मान का मतलब कि हमारे भारत का कितना सम्मान है, इस तरह की हमें अपील दी जाती है, गौरव की अपील दी जाती है। एक आता है मातृत्व की अपील। मातृत्व की अपील से मतलब होता है कि जैसे कि एक आता था ऐड आता था, मैंने देखा था कि छोटे छोटे बच्चों के लिए पैम्पर्स का और इनका ऐड दिया जाता है, जैसे अपने लाडले को दीजिए, संपूर्ण आहार खाने के मामले में आता है तो जैसे अभी निकाला जाता है, काफ़ी चीज़ें बच्चों के लिए निकाली जाती हैं, तो ये ममता से रिलेटेड होती हैं, मातृत्व से रिलेटेड होते हैं, तो उन्हें मातृत्व की अपील देते हैं, तो कोई भी मदर उसकी ओर अट्रैक्ट हो जाती है। आगे आता है मौज मस्ती की अपील। बहुत सारे ये अपील हैं, किसी में बचत की अपील, किसी में पर्सनैलिटी की अपील, किसी में मौज मस्ती की अपील। मौज मस्ती से रिलेटेड है जैसे कि पान मसाला, इन सब का जो ऐड आता है ये मौज मस्ती से रिलेटेड। कोल्ड ड्रिंक का ऐड आता है कि कोल्ड ड्रिंक का ऊँचे लोग ऊँची पसंद, इस तरह से आता है कोल्ड ड्रिंक का कि डर के आगे तो जीत है, इस तरह के ये मौज मस्ती की अपील है। सलमान खान ने भी इसका ऐड किया था कि डर के आगे तो जीत है। इस तरह से काफ़ी ऐड आते हैं, मैंने देखा है टीवी में, तो ये सब होते हैं मौज मस्ती की अपील। दूसरी होती है, हम अभी बात कर रहे थे कि एक बचत की, बचत से है जैसे बचत है कि इसमें इतना सेव हो जाएगा, इतना इसमें पैसा सेव हो रहा है कि जैसे कि कोई ऐड है हम बिग बार, बिग बास्केट से सामान लेते हैं या मार्केट से सामान लेते हैं तो वहाँ तो बिग बिग बाज़ार या बिग बास्केट से हम जब सामान लेते हैं तो उसमें दिया जाता है कि एक के साथ एक फ्री या दो के साथ एक फ्री या इस तरह के कि इसमें फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है। तो इस तरह पैसे की बचत जहाँ हमें दिखाई जाती है वो होती है बचत यानी लाभ की अपील। जैसे महँगी वाली धुलाई, बचत में समाई, इस तरह के स्लोगन बनाए जाते हैं जिसके अकॉर्डिंग जो उपभोक्ता होते हैं उनके माइंड में स्टक हो जाती हैं चीज़ें। वो उन्हें चीज़ों को ख़रीदने के लिए कि चलो एक बार तो यूज़ करके देखते हैं, इस तरह की जो लोग सोच लेते हैं। इस, इसी ही पर्सनैलिटी अपील आती है। ये पर्सनैलिटी जो अपील होती है, ये विज्ञापनों में इनका प्रयोग तो सबसे ज़्यादा हो रहा है आजकल। जैसे किसी भी क्षेत्र में किसी भी स्टार को उठा लेते हैं, जैसे अमिताभ बच्चन को तो मोस्टली लेते हैं कि पोलियो उन्मूलन में अमिताभ बच्चन को लिया था, या मुझे इसी एक चीज़ याद आती है कि जब ये कौन बनेगा करोड़पति था, चल रहा था, तो उसमें एक विज्ञापन के लिए ढाई करोड़ रुपया देना पड़ता था उस विज्ञापन में, उस, उसमें अपना विज्ञापन प्रदर्शित करने के लिए ढाई करोड़ के करीब रुपया रुपए वहाँ देने पड़ते थे एक अपने Advertisement के लिए, और वो Advertisement मुश्किल से 10 से 15 सेकंड का Advertisement होता है। तो ये थी मैं इन अपील के बारे में बता रही थी। अब आगे मैं चलती हूँ विज्ञापन डिज़ाइन यानी एडवर्टाइजिंग डिज़ाइन और ग्राफिक डिज़ाइन। विज्ञापन डिज़ाइन क्या है? विज्ञापन के लिए डिज़ाइन बनाते समय शीर्षक, उपशीर्षक, बॉडी कॉपी, लोगो, यानी बॉडी कॉपी से मतलब होता है काया कथ्य, बॉडी कॉपी, लोगो, बहुत चीज़ों की आवश्यकता होती है क्योंकि इन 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 जो चीज़ों का उपयोग किया जाता है वो उनके सिद्धांतों के अनुसार किया जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं हेडलाइंस की, यानी शीर्षक की। किसी शीर्षक के बिना विज्ञापन की लेआउट यानी साज सज्जा की कल्पना कोई नहीं कर सकता, क्योंकि शीर्षक विज्ञापन का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। शीर्षक उपभोक्ता का ध्यान आकर्षित कर लेता है। दैट मीन्स सरल शब्दों में, सरल शब्दों में और कम से कम शब्दों में संदेश की ओर संकेत करने वाला ही हमारा शीर्षक होता है। जैसे कि ग्लूकोज, ग्लूकोज आया था पार्ले ब्रिटेनिया, पार्ले ब्रिटेनिया पार्ले का था, पार्ले का प्रोडक्ट था वो तो, और जैसे फिफ्टी फिफ्टी है ब्रिटेनिया का प्रोडक्ट था, नवरत्न तेल है, इस तरह के जो आते हैं ऐड, इसमें पहले शीर्षक होता है। दूसरा आता है उपशीर्षक। उपशीर्षक यह शीर्षक से आकार में छोटा होता है। विज्ञापन में शीर्षक लिखने से, शीर्षक लिखने से ही काम नहीं चलता, उपशीर्षक का भी उतना ही महत्व होता है, क्योंकि उपशीर्षक उपभोक्ता के, के जो मन में सवाल उठते हैं उनको, उनकी जिज्ञासा को शांत करता है। ये उपशीर्षक का काम होता है।
क्योंकि जब थोड़ी सी जानकारी और मिल जाती है तो शीर्षक, क्योंकि शीर्षक पढ़ने के बाद जब उपभोक्ता के मन में जो सवाल उठते हैं, उन प्रश्नों का उत्तर, उन क्यूरिसिटी का जो आंसर देना होता है, वो उपशीर्षक देता है। इसके बाद आता है कायाकथ्य, यानी बॉडी कॉपी। कायाकथ्य यह शीर्षक व उप, शीर्षक और उपशीर्षक लिखने के बाद वस्तु और उत्पाद के संबंध में विस्तार से जानकारी देता है। उप, ये बॉडी कॉपी, इसे काया तथ्य भी कहते हैं। इसको बॉडी कॉपी के द्वारा उपभोक्ता के मन में इच्छा शक्ति और क्रय शक्ति जागती है। काया इच्छा शक्ति जानती है कि इसके बारे में और ज़्यादा हम और ज़्यादा नॉलेज लें, ये है क्या, इस तरह के मन में इच्छाएँ उठती हैं। मेरे मन में तो बहुत इच्छाएँ उठती हैं इस तरह के देखने पे। इसके बाद आगे जाते हैं चित्र। चित्र से रिलेटेड होता है, चित्र से कहते हैं विज्ञापन की साज सज्जा, दैट मीन्स विज्ञापन को सजाने का प्रयोग यानी लेआउट ये चित्र ही करता है। चित्र विज्ञापन के विज्ञापन में उपभोक्ता को आकर्षित करने का सबसे महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। विज्ञापन को काफ़ी हद तक समझने में चित्र हमारी हेल्प करता है। इसके बाद आता है लोगो यानी व्यापारिक चिन्ह, ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क यानी व्यापारिक चिन्ह ये होता है कि इस ये जो ट्रेडमार्क है यानी लोगो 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 शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द लोगास से हुई है, जिसका अर्थ होता है प्रतीक यानी सिंबल। सिंबल, इसे इसे मोनोग्राम भी कहा जाता है। सभी विज्ञापनों में ट्रेडमार्क या लोगो यानी ये जो पहचान चिन्ह होता है ये लगाया जरूर जाता है, क्योंकि इसमें सबसे पहले हमारी दृष्टि जाती है। विज्ञापन के स्वरूप में परिवर्तन हो जाता है, परंतु इसके ट्रेडमार्क एवं इसका जो लोगो है इससे लोग पहचान जाते हैं। जैसे कि कोको कोला था, ये हमारे कोको कोला हमारा सबसे पहली कंपनी है। कोको कोला का लोगो अलग है। अभी मैंने देखा था इसका सोनी का लोगो चेंज हुआ था, तो ये हमारा इस तरह का लोगो, लेकिन उसका क्या था, लिखना ऐसे ही था उसको। लोगों में कलर्स वगैरह उसके यूज़ डिफरेंट कर लेते हैं, थोड़ा और प्रभावी बना देते हैं, लेकिन लेकिन उसका स्वरूप स्वरूप में थोड़ा बहुत परिवर्तन ये करते हैं, लेकिन इसके ट्रेडमार्क से हम तुरंत पहचान जाते हैं कि ये इस चीज़ का लोगो है। जैसे अमूल बटर है, अमूल बटर में एक कार्टून वाली लड़की आती थी ना, नाइफ बटर पकड़े हुए और नाइफ इस तरीके से दिखाया जाता था कार्टून, उससे हम समझ जाते थे कि अमूल अमूल बटर का है। जैसे कि निरमा पाउडर में नाचती हुई लड़की आती थी तो हम उससे समझ जाते थे कि निरमा पाउडर का ऐड है। तो इस तरह के व्यापारिक चिन्ह, उस तरह के लोगो, इस तरह के मोनोग्राम यूज़ किए जाते हैं। आगे चलते हैं विज्ञापन के माध्यम यानी एडवर्टाइजिंग मीडिया।
एडवर्टाइजिंग मीडिया यानी एडवर्टाइजिंग मीडिया जैसे जैसे संचार के जो माध्यम होते हैं, वैसे ही विज्ञापन के भी माध्यम होते हैं। इसका मतलब ये है कि विज्ञापन को तैयार करने के बाद उपभोक्ता तक पहुँचाने के लिए एक माध्यम यानी एक वाहक की ज़रूरत होती है। यही वाहक हमारे विज्ञापन को उपभोक्ता तक पहुँचाने के काम करता है, यही वाहक हमारा माध्यम कहलाता है। मैं बात करती हूँ वाहक यानी माध्यम कौन कौन से होते हैं। माध्यम बहुत माध्यम होते हैं हमारे उपभोक्ता से। आजकल तो बहुत ज़्यादा माध्यम प्रयोग किए जाते हैं विज्ञापन के, जो हमारे प्रोडक्ट को प्रोडक्ट के विज्ञापन को, हमारे प्रोडक्ट के विज्ञापन को उपभोक्ता तक पहुँचाने का काम करते हैं। जैसे सबसे पहले आता है मुद्रण। मुद्रण माध्यम यानी प्रिंट मीडिया। मुद्रण माध्यम के अंतर्गत समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, पोस्टर, ब्रोशर, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। कैटलॉग, कैलेंडर, फोल्डर। दूसरा आता है प्रसारण माध्यम। प्रसारण माध्यम के अंतर्गत ये दोस्तों मैं टॉपिक पे, क्योंकि मेरा हाफ रह जाएगा इसीलिए मैं टॉपिक आपसे बाद में चर्चा करती हूँ।